हेलो दोस्तों, मैं Hansraj Kumawat expert nursing classes में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको उस भर्ती के बारे में बताने जा रहा हूं जिस भर्ती के अंदर पूरे भारत से, जी हां दोस्तों, पूरे भारत से कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सभी राज्यों के, सभी स्टेट के कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फिर भी फॉर्म अप्लाई नहीं हो रहे हैं, आखिर क्यों? तो दोस्तों, पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि ये भर्ती कौन सी है जिसके फॉर्म अप्लाई कम हो रहे हैं और कम होने के क्या-क्या कारण हो रहे हैं। चलिए बताते हैं आपको इस वीडियो के इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से। दोस्तों, उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को ऑल पर ज़रूर प्रेस कर लें। देखिए नीचे रेड कलर में आपको सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, आज ही सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को ऑल पर ज़रूर प्रेस कीजिए।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
दोस्तों, सबसे पहले तो मैं बता दोस्तों, ये जो भर्ती है वो है S G P G I. जी हाँ दोस्तों, S G P G I के अंदर जो स्टाफ नर्स की भर्ती रिलीज़ की गई है, परमानेंट भर्ती, जिसकी फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट है 19 अप्रैल 2022 से पहले पहले आप इसका ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके अंदर जीएनएम और बीएससी नर्सिंग दोनों ही कैंडिडेट्स फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे सर आखिर इसका फॉर्म लोग क्यों नहीं अप्लाई कर रहे हैं? सबसे पहले तो इसलिए अप्लाई नहीं कर रहे हैं लोग क्योंकि ये वैकेंसी दो चार बार निकल चुकी है ऑलरेडी, लेकिन पूरी कभी नहीं हुई। लेकिन इस बार ये पूरी ज़रूर होगी तो फॉर्म अप्लाई ज़रूर कर दें। दूसरा यह है कि आधे से ज़्यादा कैंडिडेट्स को यही पता नहीं है कि इसका ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हुआ है या फिर नहीं, और आधे से ज़्यादा ये सोच रहे हैं कि ये वैकेंसी का फॉर्म तो निकल चुका है। तो दोस्तों, अभी तक वैकेंसी का फॉर्म नहीं निकला है। 19 अप्रैल 2022 तक आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। जीएनएम भी अप्लाई कर सकते हैं और बीएससी नर्सिंग भी अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट आपकी यहाँ पे परमानेंट रखी गई है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों, लिंक पे क्लिक करने के बाद आप न्यू न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में आप इसके अंदर जो बेसिक डिटेल मांगी जाती है वो सब आपको अंदर फिल करनी है और पूरा फॉर्म आपको फिल कर लेना है। दोस्तों, जैसा कि आप ऐसे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म इस प्रकार से ये खुलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जिसमें आपका नाम वगैरह सब डिटेल्स आपको फिल करनी होगी और लास्ट में सबमिट कर देना I agree को चेक करके, और उसके बाद में जो भी बेसिक डिटेल्स है वो आपको पूरा लॉगिन करके फॉर्म को फिल कर लेना है। तो दोस्तों, कितनी पोस्ट है क्या है मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता देता हूँ।
तो दोस्तों सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन अपन देख लेते हैं। तो नोटिफिकेशन में क्या कुछ दिया गया है, तो टोटल दो पोस्ट की बात करें दोस्तों तो इस भर्ती के अंदर टोटल दो सौ बावन पोस्ट रखी गई है। जी हाँ दोस्तों, दो सौ बावन पोस्ट रखी गई है, परमानेंट पोस्ट है। पोस्ट का नाम रहेगा सिस्टर ग्रेड सेकंड या फिर स्टाफ नर्स, जिसके अंदर कैटेगरी के हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल दो सौ बावन पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। सैलरी आपको सेवन्थ पे के अनुसार मिलेगी, यानी स्टार्टिंग सैलरी आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड के लमसम मिलने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे जीएनएम और बीएससी नर्सिंग दोनों ही कैंडिडेट्स इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस आप यहाँ लोग यहाँ पे देख सकते हैं क्या कुछ एप्लीकेशन फ़ीस दी गई है यूआर के लिए, ओबीसी के लिए और एससी एसटी के लिए, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बीएससी नर्सिंग में अप्लाई कर सकते हैं और साथ में पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग भी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप जीएनएम हैं तो जीएनएम के साथ दो साल का एक्सपीरियंस लगेगा, जो मिनिमम फिफ्टी बेड हॉस्पिटल्स का होना चाहिए। एज क्राइटेरिया की बात करें तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फोर्टी ईयर्स तक के जो कैंडिडेट्स है इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बात करें इसके एग्ज़ाम की तो यहाँ पे सीबीटी बेस्ड आपका एग्ज़ाम होगा, जिसके अंदर हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पेपर का जो ड्यूरेशन रहेगा टू आवर्स का ड्यूरेशन रहेगा, जिसके अंदर सिक्सटी जो क्वेश्चन है नर्सिंग के आएंगे, बाकी जो चालीस क्वेश्चन है आपके इंग्लिश, जनरल नॉलेज, रीजनिंग और मैथमेटिक एप्टीट्यूड से आने वाले हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे रहने वाली है। और साथ में ही दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे पूरी जानकारी इस भर्ती से रिलेटेड दे दी है। फिर भी कोई डाउट आपको यदि रह जाता है तो आप कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं, ज़रूर से आपके सवालों का जवाब देने का प्रयास किया जाएगा। हो सकता है कि सब सवालों के जवाब ना दे पाएँ। दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही। और ये वैकेंसी है S G P G I Lucknow की, जो मैंने आपको पहले ही बता दी थी दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, Sanjay Gandhi post graduate institute of medical science यानी S G P G I Lucknow की है। और यहाँ पे जो है दोस्तों ये देख सकते हैं, यहाँ पे post of sister grade second, यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करना है। यहाँ से इसका जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हैं नोटिफिकेशंस का, और इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा ताकि इजी हो जाएगा। और आपको इसको डेस्कटॉप साइट पे कर लेना है। देखो डेस्कटॉप साइट कैसे करते हैं, ये जो तीन डॉट ऊपर दिखते हैं ना, इसको आपको क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद आप ऐसे देखते हैं तो ये डेस्कटॉप साइट को चेक करना होता है, तो ये डेस्कटॉप साइट के अंदर आपका फॉर्म ओपन करना है, ठीक है। ऐसा चेक चेक हुआ होना चाहिए आपके में। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान कॉल पर जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही आपको नर्सिंग वैकेंसीज की अपडेट मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Fearless.